Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे पोहा का instant nasta, जिसको आप breakfast में भी खा सकते हो और dinner में भी खा सकते हो। बिल्कुल सॉफ्ट बनने वाला ये नाश्ता है और आप चाहे तो इसको टिफ़िन बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हो, बड़ों को भी टिफ़िन बॉक्स में आप इसे दे सकते हो। बहुत ही बढ़िया ये नाश्ता बनने वाला है, तो आप इसे ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा और परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ ट्राई कीजिएगा, तो आपका नाश्ता भी बिल्कुल वैसा ही बनेगा जैसे आपको दिख रहा है। एकदम सॉफ्ट बनने वाला है और एकदम नया नाश्ता है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, उसके ऊपर एक छन्नी रख देंगे। छन्नी में हम पोहा ऐड करेंगे। जो हम आलू पोहा बनाते हैं उसमें पोहा हम यूज़ करते हैं, वही पोहा मैंने ले लिया है। तीन कप भर के मैंने यहाँ पे पोहा ले लिया है। पोहा के, पोहा को हमें अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। दो तीन बार हम उसको इसी तरह से वॉश कर लेंगे और इसी तरह से वॉश करने से पोहा में से हमें एक्स्ट्रा पानी निकालना ही नहीं पड़ेगा और जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो नीचे बाउल में कलेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन बार पोहे को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अभी दस मिनट तक हम इसको ऐसे ही रखेंगे। दस मिनट के बाद हम उसको एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पे एक मिक्सी जार में मैं सारे पोहे को ट्रांसफ़र कर लूँगी और यहाँ पे तीन कप हमने यहाँ पे पोहा लिया है, तो हमें तीन उबले हुए आलू को यूज़ करना है। जितना हमें पोहा ले आ, लेना है उसी हिसाब से हमें आलू को भी लेना है। और ये रेसिपी आप पहली बार ट्राई करोगे तो आप एक कप पोहा का ही यूज़ करिएगा। बाद में सेकंड टाइम जब आप बनाते हो तभी आप उसको ज़्यादा बना सकते हो। तो एक कप पोहा के सामने आपको एक आलू लेना है उबला हुआ और उसमें छः चम्मच जितनी सूजी ऐड करनी है। और यहाँ पे मैंने तीन कप पोहे के सामने तीन उबले हुए आलू को रफली चॉप करके ऐड कर दिया है। बॉईल किए हुए आलू मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं। आधा कप हमने यहाँ पे सूजी ऐड कर दिया है और यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। सूजी आप कम ज़्यादा ऐड कर सकते हो और इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी। आप इसी कंसिस्टेंसी से नाश्ता रेडी कर सकते हो। और यहाँ पे आपको पतला बनाना है तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हो। डोसा की जैसी कंसिस्टेंसी होती है, डोसा बैटर होता है, बिल्कुल वैसा बैटर हमें यहाँ पे रेडी करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। जितना पानी आपको चाहिए उतना पानी आप इसमें ऐड कर सकते हो। मतलब ध्यान ये रखना है कि डोसा के बैटर जैसी कंसिस्टेंसी हमें रेडी करनी है। थिक कंसिस्टेंसी होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मगर ज़्यादा पतली कंसिस्टेंसी भी नहीं हो जानी चाहिए, वरना ये हमारा नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट नहीं बनेगा। तो यहाँ पे अच्छी तरह से पानी को ऐड करके हमने इसको मिला लिया है। और आपको ये बैटर थोड़ा सा पतला लगे तो आप इसमें थोड़ा सा और सूजी ऐड कर दीजिएगा ताकि ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला बन सके।
थोड़ा सा और पानी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है, थोड़ा सा और ठीक मुझे लग रहा था तो थोड़ा और पानी ऐड करके फिर से हम उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी तरह से कंसिस्टेंसी हमारी रेडी है, बिल्कुल डोसा बैटर जैसी कंसिस्टेंसी ये आ चुकी है। तो अभी इसमें से हम नाश्ता रेडी करेंगे, लेकिन इसके पहले हम कई सारी वेजेस हम इसमें ऐड करने वाले हैं। आप चाहे तो वेजेस को स्किप कर सकते हो, अगर आपको पसंद है तो आप वेजेस को ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे हम सबसे पहले नमक ऐड करेंगे। तो आपको जैसा भी पसंद है उसी टेस्ट के हिसाब से आप नमक ऐड करिएगा। यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के नमक ऐड कर दिया है। आपको कम नमक पसंद है तो कम भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ऑनियन को कट कर लिया है, कैप्सिकम, अदरक की पेस्ट और एक हरी मिर्च ले ली है और टमाटर को इसी प्रकार से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। सारी वेजेस को हम ऐड कर देंगे। यहाँ पे और भी कई सारी वेजेस आप ले सकते हो, जैसा कि कैरेट है, धनिया पत्ती है और ऐसी कई सारी वेजेस जो आपको पसंद है, सारी वेजेस हम इसमें ऐड कर सकते हैं। आप चाहे तो कॉर्न भी इसमें ऐड कर सकते हो, कॉर्न का टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है इसमें, तो आप चाहे तो कॉर्न भी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे ले लिया है चिली फ्लेक्स, तो जो पिज़्ज़ा में चिली फ्लेक्स आया था वो मैंने यहाँ पे रखा हुआ था, तो वो पूरा पैकेट मैंने इसमें ऐड कर दिया है, एक चम्मच जितना था शायद, तो वो हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो चिली फ्लेक्स के बदले रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हो और कुछ भी नहीं ऐड करना है तो आप इसको ऐसे ही बना सकते हो। अच्छी तरह से हम उसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छे से बन चुका है ये। और अभी हम इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट बनाने के लिए सोडा ऐड करेंगे। वैसे सोडा ऐड नहीं करते हैं, फिर भी ये पोहा आता है तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है, लेकिन सोडा ऐड करने से और भी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो एक चुटकी भर हमने सोडा ऐड कर दिया है, ऊपर से हमने लेमन का जूस ऐड कर दिया है, चार पांच ड्रॉप्स जितना लेमन का जूस ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से हम उसको मिला लेंगे। तो इसी तरह से हमने इसको अच्छे से मिला लिया है और अभी हम इसमें से हमारा नाश्ता रेडी करने वाले हैं। और ये जो नाश्ता है आप नॉन स्टिक पैन में भी बना सकते हैं या फिर आप चाहे तो डोसा की जो तवी आती है उस पर भी बना सकते हैं। नॉन स्टिक पैन पे बनाते हैं तो आप उसको ढक्कन लगा के कुक कर सकते हो। डोसा की जो तवी आती है उसमें आप कोई भी थाली वगैरह लगा के आप उसको जल्दी से कुक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो डोसा की नॉन स्टिक आती है वो ले ली है, उसके ऊपर हम ऑयल स्प्रेड कर देंगे। और ये जो तवी है पहले से मैंने थोड़ी सी हीट करके रखी हुई है, लेकिन जब हम बैटर डालेंगे तभी गैस की फ्लेम हमें एकदम स्लो कर देनी है। बाद में ही हमें इसका बैटर ऐड करना है और इसको स्प्रेड कर देना है।
जितना छोटा बड़ी साइज़ में आपको बनाना है उस हिसाब से आपको बैटर डालना है और इसी तरह से हल्के हाथों से इसको स्प्रेड करना है। ध्यान रखिएगा कि बहुत ही हल्के हाथों से इसको स्प्रेड करना है, वरना ये बहुत ही जल्दी से स्प्रेड हो जाएगा क्योंकि बैटर हमने यहाँ पे पतला रखा हुआ है। आप पहली बार ट्राई करोगे तो आप बैटर थोड़ा सा गाढ़ा ही रखिएगा ताकि एकदम परफेक्ट आपका ये नाश्ता रेडी हो। चारों तरफ से आप देख सकते हो इसने एजिस को छोड़ दिया है, एकदम इजीली ये एजिस निकल के आ रही है। तो चारों तरफ से एजिस को हम इसी तरह से उठा लेंगे और इसको पलट लेंगे। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है इसी तरह से साइड में से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए बाद में ही आपको इसे पलटना है, वरना ये अच्छी तरह से हो नहीं पाएगा। तो यहाँ पे हमने इसको पलट लिया है, अच्छा खासा कलर आ चुका है। आप चाहे तो इसका कम कलर भी ला सकते हैं, आपको इतना ज़्यादा डार्क पसंद नहीं है तो कम पकाइए आप इसको। और आप देख सकते हो बीच में से खूब अच्छी तरह से फूल चुका है ये। और साइड में हम फिर से ऑयल ऐड करेंगे और उसको स्प्रेड कर देंगे इसी तरह से। और आप चाहे तो इसके ऊपर एक बड़ी सी थाली ढक के या फिर कोई भी बड़ा सा बर्तन ढक के इसको कुक कर सकते हो, तो ये फटाफट से कुक हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हम एक प्लेट में निकाल देंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट बनता है, तो बहुत ही ध्यान रख के आपको इसे निकालना है। तो इसको हमने एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसी तरह से हम दूसरा नाश्ता भी रेडी करेंगे। आ, तो इसलिए हमने यहाँ पे इसको स्प्रेड कर दिया है। ये थोड़ा छोटा सा हमने स्प्रेड किया हुआ है, ऑयल हम साइड में स्प्रेड कर देंगे। इसी तरह से छोटा सा ढक्कन हम थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं, तो भी ये जल्दी से कुक हो जाएगा। तो इसने भी एजिस छोड़ दी है, इसको भी हम पलट लेंगे। और ये छोटी-छोटी बातें अगर आप ध्यान रखोगे तो ये नाश्ता आपका भी एकदम परफेक्ट बनेगा और बहुत ही पसंद आने वाला ये नाश्ता है। breakfast में भी बहुत पसंद आने वाला है। और आपको रोज़ रोज़ परेशानी होती है कि dinner में क्या बनाएं, तो dinner में भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको सांभर पसंद है तो इसके साथ सांभर भी आप बना सकते हैं, या फिर अलग-अलग चटनी के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। स्वीट वाला दही है उसके साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हो। यहाँ पे मैंने इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर दिया है। आप चाहे तो टोमेटो ऑनियन की चटनी के साथ या फिर स्वीट दही के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हो। टोमेटो ऑनियन की चटनी और हरी चटनी की रेसिपी की लिंक आपको चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, हम उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ आप हमारे चैनल में से डायरेक्टली चेकआउट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कट करके भी आपको दिखा दिया है, एकदम सॉफ्ट वाला ये रेडी हो चुका है। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको ज़रूर से पसंद आएगा।
और एक बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा, फ़र्स्ट टाइम अगर आप बना रहे हो तो एक कप के मेज़रमेंट के हिसाब से ही आप थोड़ा सा ही बनाइए, बाद में सेकंड टाइम आप ज़्यादा बना सकते हो, क्योंकि इसको हम पोहा का यूज़ करके बनाते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है और बैटर उसका बहुत ही स्प्रेडी होता है, तो वो जल्दी से बन नहीं पाता है कभी-कभी। तो पहले थोड़ा बनाइए, बाद में आप सेकंड टाइम बनाते हो तभी आप उसको ज़्यादा बना सकते हो। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कीजिए और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching.